हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं मैगी और गेहूँ के आटे से बहुत ही बेहतरीन नाश्ता, जिसे बनाना बहुत आसान है। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है सबसे पहले एक कटोरी गेहूँ का आटा और उसी कटोरी से मैंने यहाँ पर सूजी ली है। आप बारीक या मोटी कोई भी यहाँ पर ले सकते हैं सूजी को। एक चम्मच मैंने यहाँ पर चीनी ली है और एक चम्मच बेसन लिया है। अब इन सबको हम क्या करेंगे, मिक्सी जार में डाल करके इसका फ़ाइन पाउडर तैयार कर लेंगे। इससे क्या होगा कि सारी चीज़ें जो है आपस में काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाएँगी और जो चीनी वगैरह है वो अच्छे से पिस जाएँगी। देखिए यहाँ पर जो हमारा मिक्सचर है वो रेडी हो गया है और एकदम बारीक हो गया है। ये अच्छे से सभी चीज़ें जो है मिक्स हो गई हैं और पिस भी गई हैं। अब इसे हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे एक बर्तन में और इसी में मैंने यहाँ पर आधी कटोरी जो है दही डाल दी है। दही एकदम ताज़ी दही है, बिल्कुल भी खट्टी दही नहीं है। इसे हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसी से मैंने यहाँ पर पानी भी लिया है और पानी डालते जाएँगे और इसे मिक्स करते जाना है। इसका एक बढ़िया सा बैटर तैयार कर लेना है। आप चाहे तो ये प्रोसेस जो है आप मिक्सी जार में भी कर सकते हैं, उसमें काफ़ी आसानी से हो जाएगा। पर मैं यहाँ पर हाथों से ही इसे फेंटूँगी और देखिए ये देखते ही देखते जो है आसानी से जो है फेंट जाते हैं और काफ़ी अच्छे से ये मिक्स हो जाता है। बढ़िया से एक बैटर यहाँ पर बन करके रेडी हो गया है। मैं आपको इसे उठा करके दिखाती हूँ। ये अभी थोड़ा सा गाढ़ा दिख रहा है क्योंकि जब इसे मैं गिरा रही हूँ कलछुल से तो ये नीचे जो है देखिए यहाँ पर ये रिबन जैसा बन रहा है, यानी कि इसकी लेयर दिख रही है, लेयर नहीं दिखनी चाहिए। लेकिन फ़िलहाल मैं इसे इसी तरीके से अभी रखूँगी क्योंकि अभी इसे हमें रेस्ट पे छोड़ना है। लगभग पंद्रह मिनट के लिए इसे आप इसी तरीके से फूलने के लिए छोड़ दीजिए, यानी रेस्ट पे उसे छोड़ दीजिए। तब तक के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसकी फीलिंग तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर तीन छोटे साइज़ के मैगी लिए हैं और पानी को पहले से ही मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया था। पानी में उबाल आना चालू हो गया तो उसके अंदर हमने यहाँ पर मैगी ऐड किया है। मैगी डालने के बाद सिर्फ दो मिनट लगता है मैगी में जो है मैगी को पकने में। जैसा कि बोला जाता है कि मैगी सिर्फ दो ही मिनट में पकती है और ये सच में दो मिनट में एकदम पक जाती है अच्छे से। बहुत ज़्यादा इसे गलाना नहीं है। और देखिए यहाँ पर मैगी एकदम अच्छे से पक गई है, बस दो मिनट लगे हैं इसे उबालने में। और अब इसे हम क्या करेंगे, इसे हम अच्छे से छान लेंगे। इसे बिल्कुल भी ठंडे पानी वगैरह से धोना नहीं है, ये आपस में चिपकेंगे नहीं। और आप इसे बस छान करके एक प्लेट वगैरह में आप इसे फैला के रख दीजिए। ये बिल्कुल भी आपस में चिपकेंगे नहीं और ठंडे होने के बाद ये अलग-अलग ही रहेंगे। तब तक के लिए हम क्या करेंगे, उसी पैन में मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच जो है तेल लिया है और एक जो है प्याज यहाँ पर ली है। आप अपने पसंद से कोई भी सब्ज़ी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने प्याज लिया है, प्याज जो है थोड़ा सा जो है इसे भून लेंगे प्याज को अच्छे से। और उसके बाद इसमें एक टमाटर यहाँ पर मैंने ऐड किया है। बहुत ज़्यादा सब्जियाँ मैं यहाँ पर यूज़ नहीं कर रही हूँ। थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे सिर्फ टमाटर और प्याज के लिए, क्योंकि जो मैगी है उसमें नमक पहले से ही रहता है।
और जो मैगी मसाला उसमें निकलता है, वो मसाले हम यहाँ पर डाल देंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। बहुत ही अच्छी और यूनिक रेसिपी है दोस्तों, इससे पहले आपने कभी नहीं बनाई होगी। बच्चों को ये बहुत पसंद आती है क्योंकि इसमें हम मैगी ऐड करते हैं और ये मैगी के साथ में इसमें हम गेहूँ का आटा भी ऐड करेंगे, इसलिए ये काफ़ी healthy recipe हो जाती है। बहुत ही बढ़िया लगती है और झटपट से बन भी जाती है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा दोस्तों। दो चम्मच के करीब मैं यहाँ पर टमाटो सॉस ऐड कर रही हूँ यहाँ पर और एक चम्मच जो है रेड चिली सॉस डाल रही हूँ। थोड़ा सा जो है सोया सॉस डाल दिया है। अब इसे भी हम एक मिनट के लिए भून लेंगे, बहुत ही जल्दी बन जाती है। आप अपने पसंद से जो है मैगी को बना सकते हैं। जिस भी तरीके से आप मैगी खाना पसंद करते हैं उस तरीके से आपको यहाँ पर मैगी बना लेनी है। फ़िलहाल तो मैं इस तरीके से मैगी बना रही हूँ सॉसेस वाली। और देखिए यहाँ पर जो हमने मैगी उबाल करके रखा हुआ था उसे भी हम यहाँ पर डाल देंगे। इस तरीके से जब मैगी हम बनाते हैं तो ये थोड़ी सी ड्राई रहती है और आपस में जो है चिपकती भी नहीं है, खिली खिली सी अलग अलग रहती है। अगर आप साथ में जो है मैगी जो है पानी में डाल करके बनाएंगे तो उसमें क्या होता है कि मैगी जो है आपस में चिपक जाता है, ये आपस में इधर चिपकेगी नहीं। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च भी यूज कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए इसमें हरी मिर्च नहीं डाली है। थोड़ी सी हरी धनिया की पत्तियाँ कुछ थोड़ी सी डाल दे रही हूँ और इसे देखने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा और खाने में भी इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। देखिए हमारी मैगी जो है वो रेडी है। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और ठंडा होने के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। देखिए मैगी तो हमारी बन गई है और दिखने में भी काफ़ी टेस्टी लग रही है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनी थी। और देखिए यहाँ पर जो तब तक के लिए जो हमारा बैटर हमने रखा हुआ था वो भी काफ़ी अच्छे से फूल गया है, आप देख सकते हैं। और ये काफ़ी थोड़ा सा जो है गाढ़ा दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे या फिर एक छोटी चम्मच के करीब मैंने नमक ऐड करा है और थोड़ा सा खाने वाला यहाँ पर सोडा डाल रही हूँ। ये इनो नहीं है, बस पानी में इसलिए इसमें डाल रही हूँ क्योंकि हमारा जो बैटर है वो पहले थोड़ा सा गाढ़ा था, इसलिए मैंने यहाँ पर दो चम्मच के करीब पानी और ऐड किया है। और इसे हम अब ये जो है सोडा डालने के बाद इसे हमें तुरंत ही फेंट लेना है। दो से तीन मिनट के लिए लगभग इसे फेंटते जाना है लगातार। जब देखिए यहाँ पर ये फेंट गया है बैटर हमारा अच्छे से, तो ये काफ़ी फ्लफ़ी हो गया है, काफ़ी हल्का भी लग रहा है। और अब अब मैं इसे उठा करके दिखाती हूँ। देखिए ये गिर रहा है नीचे, तो यहाँ पर नीचे इसमें जो है लेयर नहीं आ रही है। आप देख सकते हैं बैटर हमारा कितना स्मूथ है। अच्छे से हमारा बैटर जो है मिक्स हो गया है, फूल गया है। अब ये डोसा बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है दोस्तों। आज हम बनाएंगे आटे से डोसा। जी हाँ दोस्तों, देखिए तवा भी हमारा अच्छा खासा जो है यहाँ पर गर्म हो गया है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसे हम पोंछ लेंगे और थोड़ा सा तेल डाल करके उसे भी वापस से पोंछ लेना है। बहुत ही बढ़िया जो है लगता है ये खाने में दोस्तों। हम इस डोसे को जो है बनाएंगे और इसे मैगी के फीलिंग से इसे भरेंगे। बहुत ही अलग और यूनिक रेसिपी है दोस्तों, एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है। आप बच्चों के टिफ़िन वगैरह में भी इसे बना करके दे सकते हैं।
देखिए हमारा जो डोसा है वो बढ़िया सा जो है फैल गया है अच्छे से। और यहाँ पर देखिए अब ऊपर से थोड़ा सा आप बटर या फिर ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं। और जो हमारा जो मैगी का जो फीलिंग है उसके अंदर हम इसे इस तरीके से डाल देंगे। अच्छे से मैगी फैला देना है। थोड़ा सा आप चाहे तो यहाँ पर पनीर भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर इसमें थोड़ा सा चीज़ डाल रही हूँ। चीज़ से भी ये काफ़ी टेस्टी लगेगा खाने में। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर चीज़ भी डाल दिया है। बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में और काफ़ी अलग लगता है। आलू का तो जो डोसा होता है, मसाला डोसा, वो आपने कई बार बना करके खाया होगा। एक बार मैगी का भी मसाला डोसा बना करके खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में आपको और बनाने में भी काफ़ी मज़ा आएगा। थोड़ा सा ग्रीन सॉस यहाँ पर ऐड कर रही हूँ, आप अपने पसंद से कोई भी सॉस यहाँ पर डाल सकते हैं। और देखिए एकदम क्रिस्पी और करारा डोसा हमारा बन करके रेडी हो गया है। दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। अच्छी अच्छी रेसिपी और नई नई रेसिपी देखने के लिए आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखिए हमारे जो डोसे हैं वो एकदम रेडी हैं।
ये देखने में जितना टेस्टी लग रहा है दोस्तों, खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा दोस्तों, आपको बहुत बहुत पसंद आएगी। मैगी की फीलिंग वाला आटे का डोसा बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनता है। बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.